हे गाइस, कैसे आप लोग? देखिए आज मैं इस प्रकार की gown बनाने वाली हूँ। ऊपर से Kurta इसमें पहना जाता है और अंदर से gown है, और जो Kurta है वो बहुत ही अच्छा है, इसमें कॉलर स्टिच है। तो चलिए हम इसकी आपको आज stitching दिखाएंगे। cutting की वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में हमने दे रखा है, वहाँ से आप जल्दी से क्लिक करिए और देखिएगा। और सबसे पहले इस वीडियो को आप देखिए, तो मैं यहाँ से आपको बता रही हूँ। तो gown की सबसे पहले हम चोली तैयार करेंगे, उसके लिए हम गला तैयार करते हैं। यहाँ से इस तरीके से इस पट्टी को सही से जमाना है और सिलाई डाल देनी है पतली सी। तो यहाँ पर हम थोड़ी सी सिलाई डाल देते हैं। चलिए इस तरीके से हमें थोड़ी थोड़ी सिलाई डालना है। देखिए इस तरीके से बहुत ही बारीकी से पतली पतली सिलाई डालनी है। इस तरीके से डालने के बाद यहाँ पर हम कट लगाएंगे छोटे छोटे। इस प्रकार से हम यहाँ पर कट लगाएंगे। इससे फ़ायदा ये होता है कि हमारा जो गला बन के तैयार होगा वो बहुत ही अच्छा और फिनिशिंग के साथ तैयार होगा। अब यहाँ पर एक पलटी, दो पलटी, यहाँ पर हमें सिलाई डाल देनी है। तो हमने सिलाई डाल रखी है। इसी तरीके से हमें दूसरा वाला जो बैक साइड का पार्ट है चोली का, उसे भी हम तैयार कर लेते हैं। देखिए इसमें भी ये पट्टी रखी है, इसे भी सेट कर लिया हमने। यहाँ पर हमने गला तैयार कर लिया और उसके बाद यहाँ पर हम शोल्डर वाला जो पार्ट होता है वहाँ पर पट्टियाँ लगाकर और इसी तरीके से गले वाले, मतलब गले वाले मेथड से ही हम उसे भी तैयार करके और सिलाई डाल के पलट कर फिट कर देंगे। तो चलिए हम दिखा रहे हैं आपको। देखिए इस प्रकार से हमने गला तैयार किया था, उसी प्रकार से इसे भी हमने तैयार कर लिया है और इस साइड का भी हम तैयार कर लेते हैं। अब ये जो हमारी कलियां थीं वो हमें अटैच करनी है। हमारी छः कलियां हैं, तीन आगे की और तीन पीछे की। तो चलिए कलियां पहले अटैच करते हैं। एक कली के ऊपर एक कली रखकर हम इसे अटैच करेंगे और इस बात का ध्यान रखना है आपको कि एक कली सीधी और एक कली तिरछी रखनी है आपको। इसे यहाँ पर सही से सेट करने के बाद यहाँ से एक इंची पर हम सिलाई डाल देंगे। तो चलिए यहाँ पर हम सिलाई डालते हैं। देखिए आपको इसी प्रकार से सिलाई डालनी है, एक एक इंची दबाकर। अगर कम दबाएंगे तो यहाँ से कपड़ा सुतने का या फिर सिलाई से ख़राब होने का डर रहेगा। तो देखिए इस प्रकार से हमारी कलियाँ आएंगी, तो वो भी कली हम इसमें अटैच कर लेंगे। अब देखिए हमारी तीनों कलियाँ अटैच होने के बाद इस प्रकार का फाइनल लुक आया है। इसी प्रकार से हम एक और पार्ट है उसे भी तैयार कर लेंगे।
अब हमें चोली के एक पार्ट को एक कली में और दूसरे पार्ट को दूसरी कली में अटैच करना है। तो चलिए कर लेते हैं अटैच। देखिए हमने यहाँ पर एक ऊपर अटैच कर लिया है और एक नीचे, दोनों ही हमने अटैच कर रखे हैं। और यहाँ से हमें डालनी है फिटिंग। तो अपने नाप के हिसाब से आप फिटिंग डालिएगा। हमने फिटिंग डाल रखी है और हमारी ये gown बनके तैयार है। अब हमें क्या करना है, gown तो बहुत ही सुंदर बन के तैयार हुई, gown का काम हुआ फिनिश। अब हमें ओपन सूट बनाना है। तो ये जो आगे वाले पार्ट हैं पहले इनमें थोड़ा काम कर लेते हैं। यहाँ पर आधा आधा इंची लेकर यहाँ पर और हमें सिलाई डालनी है। हमने सिलाई देखिए डाल रखी है और इसे बैक साइड पर दोनों पार्ट को सही से सेट कर लिया है। अब हमें शोल्डर अटैच करने हैं, उसके बाद हमें कॉलर अटैच करना है। अब हम इसमें कॉलर अटैच करेंगे तो यहाँ पर हमें इस तरीके से पकड़ना है और यहाँ पर राउंड में हमें घुमा घुमा कर सिलाई डालकर इस प्रकार से आ जाएगा हमारा कॉलर। और आप भी इसी तरीके से अटैच कर लीजिए। देखिए हमने अटैच भी कर दिया है और हम आपको जल्दी जल्दी इसलिए बता रहे हैं ताकि आपको सिर्फ मेथड समझ में आ जाए, क्योंकि stitching तो आपको आती होगी, ये तो हमें अच्छे से पता है। और बस चीज़ें आपको समझ में आनी चाहिए किस प्रकार से होती हैं। यहाँ पर हम फिटिंग डालेंगे तो फिर अगर आपको चीज़ें समझ में आ गई किस प्रकार से होती हैं तो आप आराम से बना लेंगे। देखिए हमारी जो gown बन के तैयार हो गई है और फाइनल लुक ये आ रहा है। तो आप लोग कमेंट करके बताइए आप। और हाँ, अगर आप इसका कलर डिफरेंस लेना चाहते हैं, I mean suit और gown का दोनों का कलर अलग-अलग लेना चाहते हैं तो आप इससे बना सकते हैं, बहुत ही सुंदर बन के तैयार होगी। और इसी प्रकार से आप बनाइएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।